नमस्कार दोस्तों और दोस्तियों, और जब करते हो कुछ बड़ा तो घर वाले करते हैं आपके ऊपर नाज़्म। हम समझेंगे क्या होता है cytoplasm. जी हाँ साथियों, जैसा कि जानते हो जो cytoplasm होता है ये हमारे सेल का एक भाग होता है। अब ये क्या काम करता है, क्या होता है, इसके बारे में हम समझेंगे। तो देखिए ये जो cytoplasm है ये हम पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ के बेस पर। अब ये जो क्लास नाइन्थ में एक ठो चैप्टर है फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, उसमें हम बेसिकली सेल यानी कि कोशिका के बारे में पढ़ते हैं। और ये जो cytoplasm होता है ये हमारे सेल का एक तो भाग होता है। अब ये कई अलग-अलग तरीके के काम करता है। तो देखिए ये cytoplasm के बारे में हमने उस चैप्टर में पढ़ा था, यानी फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, तो उसमें हमने डिटेल में पढ़ा था, लेकिन इसमें और डिटेल्स इसके बारे में पढ़ेंगे। यानी कि वो जो चैप्टर थे उसके जो छोटे-छोटे हेडिंग होते हैं, जो मेन पॉइंट्स होते हैं, मेन पॉइंट्स का मतलब जो हेडिंग मेन वाला चीज़ होता है, <laughs> दूसरा मत समझ लीजिएगा। अब ये जो cytoplasm भी उसी चैप्टर के अंदर आता है, तो जो इसके मेन मेन पॉइंट्स होते हैं उस चैप्टर में, इसके बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। हालांकि उस चैप्टर में हमने पूरा डिस्कस किया था, लेकिन एक बार और डिस्कस करेंगे। तो देखिए cytoplasm ये क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। तो देखिए ये cytoplasm हमारे सेल का एक तो भाग होता है। सेल क्या होता है? सेल का मतलब होता है कोशिका, और ये जो कोशिका होती है हमारे सेल में, हमारे शरीर में पाई जाती हैं। हमारी जो शरीर बनी हुई पूरा सेल से बना हुआ है। हमारे शरीर का कोई भी छोटा सा भाग एकदम निकाल लीजिए, वही सेल कहलाता है। यानी कि शरीर की एकदम बेसिक यूनिट, बेसिक सबसे छोटी इकाई वही सेल कहलाती है। यानी कि चाहे जहाँ से भी छोटा सा भाग निकालिए, एकदम छोटा, उसी सेल कहते हैं। ये जो सेल होता है ये कुछ हमारा इस तरीके से दिखाई देता है। इस सेल में कई सारी चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे देख रहे होगे बीचों में जो है उसको न्यूक्लियस कहते हैं। ये जो चप्पल टाइप का दिख रहा है इसको हम माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। और न्यूक्लियसों के बगल वाली से जो छितराया हुआ है इसको हम इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। और ये जो एक ठो बिंदु टाइप का इसको हम राइबोसोम्स कहते हैं। एक ठो गोल का इसको हम लाइसोसोम कहते हैं। और देखेंगे एक ठो ऐसे ऐसे जलेबी टाइप का है, इसको हम गोल्गी ऑपरेटर्स कहते हैं। तो ये हमारी जो सेल होती है उसको हम आंख से नहीं देख सकते, लेकिन फिर भी उसके अंदर इतनी सारी चीज़ें मौजूद होती हैं और इनका अलग-अलग काम होता है। और इनका जो अलग-अलग काम होता है, कैसे काम करते हैं, इसके बारे में अलग-अलग वीडियो में जानेंगे सबके बारे में। आज हम समझेंगे cytoplasm के बारे में। अब आप सोचोगे भगवती धरा में कहूँ cytoplasm दिखाई भी नहीं किए। <laughs> तो देखिए cytoplasm जो होता है ये जेली टाइप का लिक्विड होता है, यानी कि एकदम पंछुर पंछुर टाइप का होता है। पंछुर का मतलब थोड़ा पनिया पनिया टाइप का होता है। ये हमारे सेल के अंदर मौजूद होता है। देखिए तो यही है cytoplasm जो पानी की तरह भरा हुआ है। आप समझते हैं cytoplasm. देखिए a solution that fill each cell, यानी कि ऐसा सॉल्यूशन जो हमारे सभी सेल, ईच सेल में मौजूद हो, and is enclose by cell membrane, और वो इनक्लोज यानी कि बंद हुआ रहता है सेल मेम्ब्रेन से। जनवे करते हो हमारा सेल इस तरीके से दिखाई देता है। अब ये जो सेल होता है इसकी जो सबसे बाहरी वाली लेयर होती है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। अब ये जो सेल होता है ये सभी के अंदर पाया जाता है, चाहे वो हम लोग हों, चाहे कुकुर बिलार छछुन्नर गोजर ओजर, चाहे जवान हो, सब सेल से बने हुए हैं। यहाँ तक कि जो प्लांट भी है वो भी सेल से बना हुआ है, तो इसके भी अंदर ये cytoplasm पाया जाता है। सभी के अंदर जितने भी जीव हैं जो जीते हैं उनके अंदर ये cytoplasm पाया जाता है।
अब ये जो cytoplasm है क्या होता है, ये जेली टाइप का लिक्विड भरा हुआ होता है उसी सेल के अंदर। अब ये देखिए यहाँ पर देखते हैं, मान लीजिए हमारी एक तो सेल है, ठीक, हालांकि इतनी बड़ी सेल नहीं होती है लेकिन मान लीजिए खूब झुमकी है। अब ये जो सेल है इसके बीच में क्या पाया जाता है, इसे एक तो न्यूक्लियस पाया जाता है, किनारे किनारे इसे गोल गोल के मजे चीज़ पाए जाते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर मैंने लिख दिया ribosomes, lysosome, vacuoles, endoplasmic reticulum, mitochondria, Golgi apparatus, तो मान लीजिए इतना सारा चीज़ है। अब ये जो सारा चीज़ मौजूद है सेल के अंदर, अब आप देखेंगे कि ये सारे अपने जगह फिक्स हुए रहते हैं। अब ये फिक्स कैसे रहते हैं, का भगवान नेट बोल्ट लेके थोड़ी ना फिक्स किए हैं, कहाँ कितना छोटा नेट नहीं आता है। <laughs> तो देखिए कैसे फिट रहते हैं। तो भगवान ने एक ठो दिमाग लगाए, इसी सेल के अंदर ना एक ठो लिक्विड भर दिए, ये ऐसे लिक्विड भर दिए, इसी लिक्विड को हम कहते हैं cytoplasm. ये जो cytoplasm होता है ये सबको अपने अपने दरिए रोक के रखे रहता है। अब यही मान लीजिए अगर साइटोप्लाज्मो नहीं होता ना तो पता लगा हे जोन एम वाला है माइटोकॉन्ड्रिया जैक न्यूक्लियस से टकरा जाता है, बड़ी दिक्कत हो जाती। तो इस तरीके से हमारा पूरा सेल खत्म हो जाता टकरा टकरा के, तो बड़ी दिक्कत हो जाती। इसीलिए भगवान ने cytoplasm भर दिया। ये cytoplasm सबको अपनी जगह पर रोक के रखे रहता है, इसीलिए एक दूसरे से कोनो टकरा नहीं पाते। तो यही काम करता है cytoplasm. अब देखिए ये जो साइटोप्लाज्मा होता है ना, ये दो चीज़ें से बना होता है, एक होता है साइटोसोल और एक होता है सेल ऑर्गेनल्स। साइटोसोल उसे कहते हैं जो cytoplasm का वाटर वाला भाग होता है। अब ये जो वाटर वाला भाग होता है इसमें भी कुछ पार्टिकल्स पाए जाते हैं, जैसे मिनरल्स हो गया, विटामिन्स हो गया, और मान लीजिए प्रोटीन वोटीन और भी इसी तरीके से कई चीज़ें पाई जाती हैं। यानी कि मान लीजिए यही जो पानी टाइप का भरा है, एकदम गार के निकाल लीजिए इसका पानी वाला भाग, तो इसे हम कहते हैं cytoplasm. अब ये जो cytoplasm होता है इसके अंदर भी कई चीज़ें पाई जाती हैं, जैसे विटामिन्स, मिनरल्स हो गए। देखिए जैसे कि मान लीजिए क्या करिए ना, आ, एक लोटा पानी ले लीजिए, उस पनिया में खूब चीनी घोल दीजिए, तो देखेंगे जो पनिया होगा ना वो थोड़ा गाढ़ा टाइप का हो जाएगा। वैसे यहाँ पर भी जो पानी टाइप का भरा हुआ है इसके भी अंदर विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन भराते हैं, इसीलिए भी थोड़ा गाढ़ा टाइप का हो जाता है, यानी पंचुर पंचुर टाइप का हो जाता है। अब देखिए यही cytoplasm के अंदर सेल ऑर्गेनल्स भी होते हैं। सेल ऑर्गेनल्स इसी कहते हैं, जैसे कि जो सारी चीज़ें मौजूद हैं इन्हीं को हम सेल ऑर्गेनल्स कहते हैं। जैसे Golgi apparatus, mitochondria, endoplasmic reticulum, vacuoles, lysosome, ribosomes, इन्हीं सबको हम आ, सेल ऑर्गेनल्स कहते हैं। तो आप देखोगे ये सारे भी किस में मौजूद हैं, तो cytoplasm के ही अंदर मौजूद हैं। तो जैसे भैया हमारे राइबोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, यही सब क्या है, सेल ऑर्गेनल्स हैं। तो दो भाग होते हैं cytoplasm के, एक साइटोसोल, एक तो सेल ऑर्गेनल्स। अब हम बात करते हैं जो सेल cytoplasm होता है इसका काम क्या होता है। तो इसका बेसिक काम होता है इट गिव शेप, यानी कि ये शेप देता है किसको, सेल को। अब देखिए अगर मान लीजिए इसी हम cytoplasm को निकाल लें तो क्या होगा कि सारा जो चीज़िया आपस में जाकर चिपक जाएगा, तो कोनो शेप नहीं मिल पाएगा, शेप नहीं मिल पाएगा, बड़ी दिक्कत होगी। और मान लीजिए ऐसे cytoplasm निकल गया तो हम लोग भी एकदम चुचुक जाएंगे, क्योंकि हमारे अंदर पनिया वाला भाग निकल गया। अब ये जो सेल होता है इसके अंदर cytoplasm भरा होता है और यही एक शेप देता है सेल को, तो ये बड़ा मस्त काम करता है, निक लड़का है cytoplasm हुआ। अभी ये जो cytoplasm है ये केमिकल रिएक्शन भी करवाता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर कौनो चीज़ आए जो कि केमिकल रिएक्शन करना है और अच्छे के लिए करना है, तो cytoplasm के ही द-, मदद से ये हो पाता है। अभी मान लीजिए यहाँ पर कौनो चीज़ है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर सेल में कौनो चीज़ है, अब इसको पहुँचना है यहाँ तक लाइसोसोम के पास, या फिर मान लीजिए इसके पास पहुँचना है, तो ये वाली चीज़ ये कैसे पहुँचेगी, तो ये cytoplasm पहुँचाता है, ठीक। जैसे कि मान लीजिए आपको दिल्ली जाना तो पैदल ही थोड़ी ना जाओगे, गाड़ी उड़ी जाओगे, तो गाड़ी कौन cytoplasm का काम कर रही है। वैसे सेल में भी क्या होता है, cytoplasm ही किसी रिएक्शन को करवाता है। और देखिए रिएक्शन दो जगह होते हैं, एक तो cytoplasm में होता है, एक सेल ऑर्गेनल्स के अंदर होता है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, इसी के अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन लिया जाता है, मतलब ग्लूकोज को तोड़ करके रिस्पायरेशन कराया जाता है, ये हमने उस चैप्टर में पढ़ा था। तो देखिए ये जो cytoplasm होता है कुछ इसी तरीके से काम करता है, केमिकल रिएक्शन उक्शन भी कराता है अच्छे के लिए। और देखिए ये कराता है जैसे ट्रांसपोर्ट केमिकल, मैंने बताया ही, अगर कोनो चीज़ ट्रांसपोर्ट और ट्रांसपोर्ट करना है, मान लीजिए न्यूक्लियस की कोनो चीज़ ज़रूरत है और कोनो चीज़ यहाँ पर मौजूद है, तो कैसे पहुँचेगा, तो cytoplasm में पहुँचाता है यहाँ तक, तो बड़ा मस्त काम करता है। तो कुछ इस तरीके से हमारा cytoplasm काम करता है, ये सभी सेल के अंदर पाया जाता है। और अगर यही cytoplasm ना पाया जाए ना तो ज़िंदगी आदमी जी ही नहीं सकता है, क्योंकि सारे जो सेल ऑर्गेनल्स रहेंगे वो सारे आपस में जाकर चिपक जाएंगे और कोनो काम ही नहीं करेंगे, कोनो काम ही नहीं करेंगे तो हम लोग काम नहीं कर पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से हमारा cytoplasm काम करता है। I hope आप जान गए होंगे। तो ये जो cytoplasm है इसका ख़त्म हो जाता है यहीं पर, आपको ये समझ में आएगा। तो यहाँ पर होती है वीडियो एंड। वीडियो पसंद आई है तो अपनी वाली के पास करिएगा सेंड, ताकि वो कुछ पढ़ ले, ताकि पानी उनी अच्छे से पीते रहे, ताकि cytoplasm बना रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।